लेंदेन के विवाद को लेकर रीवा शहर के पुराने बस स्टैंड में दो यूवकों ने दुकानदार पर पिस्टल तान दी दिन दहाडे ऐसी स्थिती देखकर मौके पर हड़कंप मच गया हाला कि पुलस ने मामले में ततपरता दिखाते हुए दोनों को गिरफतार कर लिया है शहर के पुराने बस स्टैंड में उस वक्त हरकंप मच गया जब दो यूवक एक दुकानदार के सामने पिस्टॉल तान कर खड़े हो गए सरयाम होई इस घटना से रीवा की कानून ववस्था की पोल खोल दी प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार दुकानदार से लेंदेन को लेकर हुए विवाद के बाद दो यूवकों ने पहले उससे मार पीठ की और फिर पिस्टॉल तान दी जिसके चलते आसपास अफरा तफरी का माहूल निर्मित हो गया जिसके बाद इस्थानी लोगों ने पुलिस को सूचना दी मौके पर पहुची पुलिस और शिल्पी बीट के पुलिसकर्मियों ने यूवक को पकड़ कर पिस्टल बरामत कर ली सिवल लाइन पुलिस यूवकों से पूस्ताच कर रही है लेकिन दिन दहारे बंदूक लहराने के घटना से व्यापारियों में धार्शत और रौश का माहूल देख जा रहा है यह पुराना बसिस्टेंड यूवा का मेंटर है देरदार्ट सोचना प्राप तो वहां कुछ यूवकों अप्लोग दुबानदारों के साथ में कोई अबात्तब कर रहे हैं मार्टीट को तयार हो रहे हैं सोचना पे हमारी स्परणरा बीट और सिल्वी प्लाजा बीट भॉकर पे गई थी वहां पे कुछ लुपों अपने कबजे में लिया था और जिसमें से दीवांस गौतम पिता हरी सर्ड गौतम अबैद पिस्टल 32 बोल का और कार्पूस के शार्थ पाया गया था दूसरा इसका साथी दीवांस गौतम भी उस अपराधिक कृत में समलित था उसके खिलाब भी कड़ी प्रतिमना करवाई की जा रही है यह कहां के रहने वाले हैं यह एक तो मुलता है राइपूर कर चुलियान चेत्र का दिवास रहने वाला है यहां पारगैस बदापने पास है अगए मकाम है और दूसरा ताटा पंदराओं जोंक अधुमान टोला ह ताटा है ताटा शिर बोड़का रहा करें यहां